कुड़ा के बारे में करने वाले हैं प्रिके से लिखते हैं और जब बोलने की बात आती है तो आप कुड़ा बोलते हैं Yes, of course, कुड़ा So, examples के थूरू समझते हैं आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा So, could have को हम बहुत बार यूज करते हैं कि हो सकता था कोई चीज पास में हो सकती थी Could have के साथ बताते हैं Means, वो काम अप प्रेजन्ट में है नहीं जब साब बता रहें कि ये ऐसा हो सकता था मेरे पास एक कार हो सकती थी I could have a car ये बोलने के बोज़ाए I could have a car आप बोलेंगे I could have a car मेरे पास एक कार हो सकती थी ये मैं आपको इसलिए करवा रहा हूँ Incoming time अगर आप किसी American से Conversation में जाएंगे तो आपको Problem ना आए मेरे पास एक कार हो सकती थी I could have a car आपके पास पैसे हो सकते थे अगर आप कमाते हैं तो पैसे हो सकते थे आपके पास you could have money आपके पास पैसे हो सकते थे Yes आपने उसको हा नहीं बोला वरना आपके पास एक मोका हो सकता था आपके पास एक मोका हो सकता था You could have a chance You could have a chance आपके पास एक मोका हो सकता था आपके ब्रादर ने लास्ट वाला पंच अच्छे से नहीं लगाया अगर वो boxing में last वाला punch उस tournament के अंदर अच्छे से लगाते तो आपके भाई के पास gold medal हो सकता था तो बात करेंगे your brother could have a gold medal उसके पास gold medal हो सकता था इसी तरीके से बात कर सकते हैं कि हमारे पास business करने का एक अवसर हो सकता था मलब business opportunity हमारे पास हो सकती थी we could a business opportunity हमारे पास business का आवसर हो सकता था सो कोई चीज हो सकती थी पास में सो उस condition में बात करेंगे could have अब क्या हो सकता इसमें twist ये भी आजाता है कि बहुत बार क्या करते हैं इसके साथ verb लगा देते हैं could have और verb और verb लगाएंगे आप third form और जब बताना चाहें कि ये काम हो सकता था मैंने कहा कि आपने थोड़ी सी मैनत नहीं की वरना आप क्या है कि boxer बन सकते थे आप boxer बन सकते थे तो ये बोलने के वज़ाए you could have become a boxer आप बात करेंगे you could have become a boxer आप boxer बन सकते थे देखो वो मेरे चाचा थे मैंने इसलिए सुन लिया वरना मैं मूँ तोड़ जवाब दे सकता था मैं मूँ तोड़ जवाब दे सकता था सो बात करेंगे I coulda उसके बाद क्या करेंगे सीधा third form लगानी है retorted हो जाएगा I coulda retorted him मैं उसको मूँ तोड़ जवाब दे सकता था बस इसलिए नहीं दिया क्योंकि वो मेरे बड़े थे मेरे चाचा थे और मैं respect करता हूँ इसी तरीकी से मानली जी कोई match हुआ match के बाद खिलाडी जो हार गए वापस में बात करें वो weak point रह गया वो weak point रह गया वरना वो लड़ सकते थे तो बात करेंगे they could have fought वो लड़ सकते थे तो इस तरीके से आप जब बात करते हैं कि ये काम हो सकता था you can go for like it इस तरीके से आप बात कर सकते हैं ठीक है आप चुप हो गए वरना वो आपको गाली दे सकता था तो बात करेंगे he could have abused you वो आपको गाली दे सकता था ओके सो still we discussed two points first है कि past में हो सकता था इसमें verb नहीं आएगी कोई things आएगी और दूसरा हमने किया कि हो सकता था और उसके बाद क्या रहेगा could have के साथ हो वर्ब की third form लगाएगे कि ये हो सकता था third use करने कि यहाँ भी sense तो वही जाएगी हो सकता था बट क्या होगा इसमें verb अलग से लगाने की जूरुत नहीं है इसमें been आएगा और इसके बाद क्या है कि यहाँ पे non verb ही रहेगी verb नहीं आएगी किसी things की भी बात आप कर सकते हैं ध्यान रखें कि वर्ब नहीं आएगी could have been हो सकता था मैंने का वो घर पे हो सकता था अब नहीं है तो मैं क्या करूँ बट हो सकता था सो बात करेंगे he could have, मैं could have को कुड़ा कर रहा हूं he could have been at home वो घर पे हो सकता था हम अच्छे दोस्त हो सकते था कि वो कैनेडा के अंदर हो सकता था अगर उसने मुझे पांचलाग रुपे दी होते सो वो कैनेडा के अंदर हो सकता था मैं उसको भेज सकता था सो बात करेंगे he could have been in कैनेडा वो कैनेडा के अंदर हो सकता था इसी तरीके से मैं बात कर सकता हूं यहाँ पर कि वो मेरे साथ हो सकती थी वो जो है मेरे साथ हो सकती थी अगर वो मेरा साथ देती सबात करेंगे she could I been with me वो मेरे साथ हो सकती थी सो इस तरीके से आप बात करते हैं कि यह हो सकता था ध्यान रहिए could I've been उसके बाद आपको वर्ब नहीं लगाना है आपको simply इसी तरीके से बात करनी है So let's go for next use और next use है हमारा passive और passive में क्या होता है Could have been और फिर वर्ब की third form लग जाएगी हो सकता था मैंने का आपको पीटा जा सकता था You could have been beaten अब यहाँ पर could have been beaten आपको पीटा जा सकता था ऐसे करके बोल सकते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मैच खेला जा सकता था So बात करेंगे वो भी cricket match The cricket match could have been played between India and park खेला जा सकता था इसी तरीके से मैं बात कर सकता हूँ यहाँ पर कि आपका TV जो है न वो ठीक किया जा सकता था current नहीं था तो क्या करें So बात करेंगे Your TV could have been repaired ठीक जो है न वो हो सकता था current नहीं था Sorry for that हम कुछ कर भी नहीं सकते इसी तरीके से बात कर सकते हैं कि एक गाना पार्टी में गाया जा सकता था So बात करेंगे A song could have been sung in the party पार्टी में एक गाना गाया जा सकता था इसी तरीके से आप बात कर सकते हैं यहाँ पर बोल सकते हैं कि देखो आपने वैसे हिम्मत ने की रिश्वत देने की रिश्वत दी जा सकती थी सो बात करेंगे bride could have been given रिश्वत जो है वो दी जा सकती थी सो इस तरीके से आप बात करते हैं passive में could have been हमारा जो आज main target था वो था could have को could have बोलना क्योंकि ये तो मैं आपको पहले भी करवाच चुका हूँ बट टारगेट था आजम could have को सीखा है बोलना coulda, so जब भी आप बोले could have को, आपको बोलना है coulda, so I hope समझ में आया होगा और interesting भी रहा होगा और incoming time जब भी आप could have को बोलेंगे so आप इसको बोलेंगे coulda और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल मत बूलिएगा क्योंकि आपकी लाइक ही मेरे confidence को build up करते हैं so मिलते नेक्स वीडियो में till then, have a good day